कि दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब पर लें और बैल आइकन को दबा दें ताकि आप अगली वीडियो बिल्कुल भी मिशना कर पाएं नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल रेलवे उच्ची में प्यार आपका फिर से सवागत है दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे चैनल को हर जगे फैल आएं आगे मैं सबको ऐसी जानकारी बाढ़ अजसे से चलो वीडियो देखते हैं यह सबसे पहले आती है SS wire rope ending cone आप इसका नंबर देख सकते हैं 5341 यह SS wire rope ending cone है यह इसकी GB है देख सकते हो दोस्तों अगर यह एक आपकी इस्टोर से गुम हो जाती है तो मान लिजी आपका एक थ्री पुली सेट खराब हो गया है बिना ending cone के आप SS wire rope को नहीं लगा सकते contact wire ending cone RI number 1110-1 यह इसकी GB है इसपे भी number आपको दिख रहाऊगा 1119-3 यह इसपे लिखागा 1119-9 contact wire ending cone इसके आगे आता catenary wire ending cone आप इसको देख सकते हो इसका RI number होता है 1120 यह अपना cross feeder wire ending cone यह 150 square mm की जो wire होती है उसमें लगता है इसका RI number होता है देखे लिखा हुआ 1130 जब हम LS wire के ending cone देखते हैं वह भी same होता है उसका number होता है 11140 इन दोनों में क्याफ रखोता है वह भी मैं आपको बता देता हूँ जब हम इसको खोलेंगे यहां से यहां पर आगर आपको दिख रहा हो एक number लिखा होता है जो आपका cross feeder wire ending कोन होता है वहाँ पर आपका 1104 लिखा होगा और जो large span का wire ending कोन होगा वहाँ पर आपको 1143 लिखा होगा यहां पर mention होगा number आपको थोड़ा थोड़ा नजर भी आ रहा होगा सबसे अच्छा यही होगा कि जब भी यह material store में आता है तो हमको इसको mark कर लेना चाहिए अपने permanent marker से इसमें numbering कर देनी चाहिए यह large span के लिए या cross feeder के लिए है यह अपना steel wire ending कौन RI number है 1360 यह अपनी anti-grip wire में यूज होता है anti-grip intervention में आसानी से आपको पता जाएगा जब आप अंदर भी देखेंगे जी भी इसकी बहुत ही पतला पतली होती है यह है अपनी feeder wire ending कौन aluminum feeder wire के लिए जो use होती है इसका RI number होता है 1600 यह इसकी GB है GB भी नंबर लिखा होता है 1602 इसमें 12 mm का U volt लगता है SS में इसका RI number होता है 1603-S यह देखें आप feeder wire वो इस side से अंदर जाके इस side थोड़ा बार निकलता है जब हम इसको terminate करते हैं आप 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 यह अपनी catenary splice है RI number 1090 90 दोनों तरफ देखो इसको GB है इसमें इसमें भी दर है यह contact slice है, इसका R.I. number 1080, यहाँ पे लिखा भी है 1080-1, इसमें 12 mm का बोट लगता है, 12 x 25, SS में यह अपना 18 mm कोपर बसबार होती है, उसकी splice है, इसका R.I. number 6320, जब हमारी बसबार को splice करते हैं, तो यह इसमाल करते हैं, देख लीजिए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, उमीदे वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दे, और इसको हर जगे पे शेयर कर दे, और मेरे चैनल को सस्क्राइब कर ले, धन्यवाद.